जेहिं दोस्तों ताइए दोस्तों आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है दोस्तों अज फिर से हम देखेंगे साइंस का जो क्रेंस कोर्स चल रहा है उसका हम देखेंगे 11 कलास 10 कलास कंप्लीट हो चुका है नहीं देखेंगे पूरा देखते आएए सारा important question objective हो रहा है यहाँ पर आपको मिल रहा है science में तीनो subject का physics, chemistry and biology का mix question जिस तरह से आपके board exam में पूछा जाता है सारा important question है एक भी question miss नहीं करना है नहीं तो आप लोग miss हो जाईएगा ठीक है चलिए तो हम यह कहेंगे कि आप लोग एकदम continue मेनत करते हैं यह जितना भी objective बता रहें सारा objective दिमाग में ठोक लिजिए अगर इससे नहीं मिला तो आप लोग comment करके बताईएगा पढ़ाना छोड़ देंगे यह मेरा पढ़ाना बेकार होगा हम आप लोग के लिए मैनत कर रहें ताकि आप लोग अच्छा नमबर लाएं और अपने मतापिता का नाम रोशन करें तो बस मेरा यही एक target है केवल आप लोग बोड exam की तयारी में लगे रहें तो दोस्तों एक आर्मा क्लास है क्रेस कोर्स का ठीक है तो चलिए question 25 तक complete हो गया था आज हम 26 से देखेंगे ठीक है छोटा छोटा वीडियो लेकर आए है ताकि आप लोग को समझने में क्या हो आसानी हो मस्ती के साथ एक दम घबराना नहीं है enjoy के साथ पढ़ना है कहीं पर दिकत हो comment कीजिए जरूर जवाब मिलेगा question 26 देखते हैं कितने student को याद है जिनको याद है comment करिएगा ठीक है चलिए सब के लिए पूरा यहाँ पर system लागू है तो घबराना नहीं है एक-एक question कीजिए सारा question हम बता दें कि अगर हम जितना बता देते हैं उतना अगर आप याद करके जाते हैं इमंदारी पूर्वक इमंदारी से याद करके जाते हैं तो एक भी question objective नहीं छोर कर आईएगा यह मेरा guarantee है सारा question करवाएंगे घवराना नहीं है question है ओएच अभी क्रियासील मूलक वाले योगी का नाम क्या है तो दोस्तों हम बता दें कि इसका जो राइट answer होगा वह alcohol हो जाएगा एलकोहल के लिए जो क्रियासील मूलक होता है वह OH होता है ठीक है अगला question calcium carvide जल के साथ अभी क्रिया कर करके देता है तो क्या देता है तो इसका जो राइट answer हो जाएगा वह एथीन देता है क्या देता है एथीन ठीक है अगला और जोन के एक अनू में oxygen के परवानों की संख्या कितनी होती है तो हम बता दें इसका जो राइट answer होगा वह हो जाएगा ठीक है एकदम मस्ती के साथ not answer only पढ़ाई enjoy के साथ पढ़ जो देख लिए वो तो बल्ले बल्ले जो नहीं देखें उनका हम यह नहीं कहेंगे कि अच्छा एक्जामना हो बहुत अच्छा हो उनका भी लेकिन थोरा पैसान ही हो सकता है ठीक है कमरे के ताप पर द्रब अबस्था में रहने वाली धातू है तो इसका जो राइट answer हो जा आप लोग जबाब दिजिएगा इस तरह का question भी आएगा किने नंकित में कौन छारी ऑक्साइड है तो आप लोग को क्या अंसर मारना है पता है एने टू ओ क्या मारिएगा एने टू ओ ठीक है आगे बेकिंग पावडर एक मिश्रन है बेरी इंपोटेंट कोस्टन है यही चलिए आगे बढ़ जाते हैं question समझिएगा और जवाब दिजिएगा नहीं याद है तो गौर्ट से सुनिएगा ठीक है चलिए जी आगे हो गया अब देखिए नुकलियस सब्द किन के द्वारा दी गई नुकलियस सब्द किन के द्वारा दी गई तो आपनों को यह चीज़ याद होना चाहिए किन के द्वारा दी गई तो आपको याद रखना है रोबर्ट ब्राउन के द्वारा ठीक है रोबर्ट ब्राउन के द्वारा ठीक है आगे पोधे में भोजन किस रूप में जमा होता है तो आपको याद रखना है सारा सब्जेक्ट का है physics भी है chemistry भी है biology भी है आप कहां जाईएगा पढ़ लिजिए एक ही में पूरा बार बार अलग अलग पढ़ने से तो फैदा होगा जबराना नहीं है कहीं पर भी दिकत हो तो आप हमें comment कीजिए जो भी subject में हिंदी हो इंगलिस हो जिसमें भी जिसका भी question चाहिए कीजिए लेकिन हम तो पूरा देंगे इसा तो नहीं है science का देंगे maths का भी कराते हैं हिंदी का भी कराएंगे केवल आप लोग को सबर करना है patience रखे ठीक है परसीद पुस्तक the micrographya किनके द्वारा लिखी गई थी तो इसका जो right answer होगा वह हो जाएगा Robert Hook के द्वारा ठीक है चलिए अगला question है कि पौधों और पस्वों की कोसिकाओं का बिग्यानिक अध्यन क्या का लाता है very important question है तो इसका जो right answer हो जाएगा कोसिका बिग्यान का लाता है ठीक है चलिए मस्ती के साथ मेरे प्यारे दोस्तों आगे बढ़ते हैं question number 37 को देखेंगे अब आपके सामने है question number 37 बोला है मानव हिर्दय घिरा हुआ है तो किस से घिरा हुआ है तो pericardium से घिरा है मानव का हिर्दय किस से घिरा हुआ है pericardium से ठीक है चलिए अगला 38 नमर बिजान्ड की और प्राग नलिका की बिर्धी का कारण होता है तो इसका जो right answer हो जाएगा वो हो जाएगा chemotropism देखें दोस्तों यहां पर थोरा question जो है printing में थोरा इधर हो गया होगा तो इसे तो question हम पर देते हैं लेकिन दिखने में हो सकता है कहीं पर थोरा थोरा कठनाई हो तो इसके लिए sorry यह misprint हो गया है printing में जो है थोरा print लगता है कम था इसलिए size से दिखाई नहीं पर दा है फिलाल तो ठीक है मनुस में स्वय तरक्त कोशिकाओं की जीवन अब धी कितनी होती है तो इसका जो right answer होगा वो बारा से 20 दिन बारा से 20 दिन ठीक है अगला है कि पित्रस कहां से स्रावित होता है तो इसका जो right answer हो जाएगा वो हो जाएगा या क्रेट एक के question को किजिए कहीं भी आपको नहीं जाना है सारा का सारा चीज हम आपको यहाँ पर दे रहे हैं objective का ठीक है एकदम इमंदारी पुर्वक सारा question पर लीजिए फिर बल्ले बल्ले हो जाएगा धूम मचा कर आईएगा एक्जाम में मेरा नाम नहीं लीजिएगा तो फिर बोलना ठीक है चलिए आगे किस जीब में हिमोगलोबिन नहीं होता है तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा मक्खी में हिमोगलोबिन की कमी से कौन सा रोग होता है यही सब question आएगा आप बे बज़ा इधर उदर बुक पढ़ने में फस जाते हैं पता चलता है एक्जा मनुस के अहार नाल में अब सेसी अंग है तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा appendix क्या हो जाएगा appendix option number B ठीक है आगे देखिए 43 नंबर 44 हो जाएगा निम्नांकित में कौन यहाँ पर लिखा हुआ क्या है कि निम्नांकित में कौन ट्रीप्सन इंजाइम क का कारिये है तुए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा इसमें हो जाएगा इन में से सभी यानि कि वसा का पाचन भी होगा कार्भि अम लिखार परत्षणी का पाचन भी तीन वह होगा यानि इन में से सभी होगा ठीक है चलिए आगे बढ़ जाते हैं अगला question समझेगा 49 नमबर से सौरी उन्चास नहीं यानि 45 से ठीक है 45 से आपको कोस्टन देखना है और जवाब देना है कि क्या होगा ठीक ना चलिए ठीक है ये हाँ अब ठीक हो गया चलिए आगे हैं मुख गोहा में अहार का कौन सा भाग का पाचन होता है तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कार्वोहाइड्रेट का क्या होगा कार्वोहाइड्रेट का ठीक है चलिए 46 नमर है कि ऑक्सीजन का वाहक कौन है मस्ती के साथ एकदम कोस्टन को पढ़ते चलिए ठीक है बहुत प्यारा कोस्टन है बहुत प्यारा कोस्टन जो बोडिजा में कोशिका कौन है तो आपको जवाब देना है कि इसका जो राइड अंसर क्या होगा तंत्री का कोशिका ठीक है तंत्री का कोशिका परकास के प्रावर्धन के कितने नियम है ये तो आप लोगों को यादी होगा दो नियम ठीक है आगे अउदन का अवर्धन होता है Very Important Question है कि अउदन दर्पन का अवर्धन क्या होता है भीवायू हो दोस्तों हम उम्मीद करेंगे कि आप लोगों को ये पचास question complete समझ में आगिया होगा 26-50 तक तो यह हमारा था इगारमा class class course का ठीक है एक एक question उम्मीद करेंगे कि आप लोग साही डंग से समझ गए होंगे कहीं पर भी दिकत हो तो आप हमें comment कर सकते हैं हम आप लोग के लिए board exam से समंदित सभी टिप्स और साथ ही साथ question answer करवाते हैं अगर दिखें यहां पर फिर cost class है यहां पर एक भी रुपए नहीं लगेगा केवल आपको करना क्या है आप जानते हैं हम आप लोग के लिए इतना मेहनत करते हैं printing question question print करवाते है फिर print बाहर निकलाते हैं फिर question करवाते हैं आप लोग मेह लिए इतना भी नहीं कर सकते हैं चैनल को पहली बार चैनल पर आहे हैं तो को subscribe कर लीजी दोस्तों में share कर देजी मेरा आप लोग के लिए बस इतना ही पंदे मतरम!